Hello and welcome to my channel. आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। और हम आपको पता ही है कि admission of partner class twelfth में लास्ट की जो मेरी वीडियोस आई हैं वो इसी के ऊपर आई हैं। ये टॉपिक इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि अगर आप इसमें ये 8 मार्क्स और 6 मार्क्स के जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं, अगर आप इनको कर लेंगे तो आपको रिटायरमेंट में भी इसका बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि रिटायरमेंट में भी ये क्वेश्चन इसी तरीके से चलते हैं। तो इसका इसीलिए इसके ऊपर थोड़ा मैं ज़्यादा क्वेश्चन कराना चाहता हूँ आपको, हर टाइप से, हर मेथड से, सो that आप रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना, पार्टनर कैपिटल अकाउंट बनाना और रिटायरमेंट के लिए बैलेंस शीट बनाने के लिए पहले से प्रिपेयर हो जाएं, तो आपको उस समय इतनी उसमें डिफिकल्टीज नहीं आएंगी। तो 8 और 6 मार्क्स के क्वेश्चन हम इस समय जो टॉपिक कर रहे हैं वो रिटायरमेंट में नहीं है, हम एडमिशन में हैं और एडमिशन के क्वेश्चन हम कर रहे हैं कि जब एक पार्टनर को हम एडमिट करते हैं तो उस समय हम revaluation account, partner capital account और बैलेंस शीट कैसे बनाएं। तो जो भी मेरे क्वेश्चंस में जितनी भी वीडियोस ये और इससे आगे जो भी आएंगी उसमें या तो वो क्वेश्चन एनसीईआरटी से पिक किया गया होगा या हमारे सीबीएसई बोर्ड एग्जाम से पिक किया होगा। तो ये क्वेश्चन हमें करने हैं। आज का भी टॉपिक हमारा यही है। तो हम अपने अब वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज का क्वेश्चन किस प्रकार का है। चलिए
तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं और समझते हैं कि क्वेश्चन हमें, ये नया क्वेश्चन हमें क्या सिखाता है। तो ये जो क्वेश्चन इस वीडियो में मैं आपके सामने रख रहा हूँ ये CBSE 2019 कंपार्टमेंट एग्जाम में आया था। क्वेश्चन ये भी जो है कैपिटल एडजस्टमेंट का था, जिसको मैंने चेंज कर कर मॉडिफाई कर कर विदाउट एडजस्टमेंट आपके सामने मैं ला रहा हूँ। इसलिए नीचे वाला जो पोर्शन मैंने डार्क किया है वो कैपिटल एडजस्टमेंट थी जो मैंने हटा दी। तो अब इसके बिना ये क्वेश्चन अब विदाउट एडजस्टमेंट हो गया। संजना और आलोक दो पार्टनर्स हैं, थ्री इज टू टू की उनकी रेशियो है। ये क्वेश्चन 6 और 8 मार्क्स का है। मैं पहले आपको ये बता दूं, दोनों में से किसी में भी आ सकता है, डिपेंड करता है कि सीबीएसई उसको किस तरीके से, मतलब जो भी पेपर सेटर है वो उसको किस तरीके से रिप्रेजेंट कर कर आपके सामने रखते हैं। क्वेश्चन की वैल्यू और क्वेश्चन की जो फिगर्स हैं वो कभी भी सेम नहीं होती, वो आपको समझना है, अलग-अलग ही आएंगी। बस आपको कंसेप्ट को क्लियर करना है। तो मैं कंसेप्ट क्लियरेंस के लिए आपके सामने क्वेश्चन रख रहा हूँ। मेरी अपनी जो थिंकिंग है वो यही है कि अब की बार एडमिशन में 6 मार्क्स से ऊपर का क्वेश्चन नहीं आएगा।
तो सुनैना और आलोक दो पार्टनर है, थ्री टू की इनकी रेशियो है, ये बैलेंस शीट है। बैलेंस शीट को अगर मैं देखूं सबसे पहले मुझे देखना चाहिए तो मुझे वर्कमैन कंपनसेशन फंड मिलता है, तो अगर इसके ऊपर कोई एडजस्टमेंट है तो एक अलग बात है, नहीं तो ये पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट होगा। प्रोविज़न पर मुझे ध्यान रखना है क्योंकि प्रोविज़न पर एडजस्टमेंट मिलती है। अब अगर हम क्वेश्चन को पढ़ें तो क्वेश्चन में ए पार्ट जो है वो हमें ये बताता है कि फर्म की गुडविल, देखिए वर्ड जो इम्पोर्टेंट है यहाँ पर जब हम रीड कर रहे हैं तो हम ऐसे अगर हाईलाइट कर लेंगे तो हमें समझ में आ जाएगा। तो फर्म की गुडविल है, ये मुझे निधि की गुडविल निकालनी है। निधि का शेयर कितना है, वन फोर्थ। तो अगर मैं फोर लाख को वन फोर्थ से मल्टीप्लाई करूंगा तो निधि का शेयर जो आएगा वो वन लाख रुपीस आएगा। तो मेरे लिए पहले ये निकालना बहुत ज़रूरी था। अब डी एडजस्टमेंट में कैपिटल दी हुई है कि वो एडजस्टमेंट इसीलिए अलग है क्योंकि वो कैपिटल एडजस्टमेंट का क्वेश्चन था। तो निधि जो है थ्री लाख की अपनी कैपिटल भी इंट्रोड्यूस कर रही है फर्म में। तो पहली जो दो, अब ये क्वेश्चन जो है मैं अब मुझे मुझे जो पूरी अपनी गट्स फीलिंग है वो ये कहती है कि क्वेश्चन अब की बार journal entry पे ऊपर आएगा एडमिशन का, तो इसलिए मैं हर ज़्यादातर क्वेश्चन में आपको journal entry करा रहा हूँ जिससे आप journal entry में यूज टू हो जाओ। तो देखिए journal entry में पहले ए और डी की आपके सामने पे रख रहा हूँ। तो निधि का जो कैपिटल का शेयर और जो वो गुडविल लेके आई है उसकी एंट्री होगी। देखिए थ्री लाख और वन लाख फोर लाख हो गया, तो फोर लाख कैश में आ गया फर्म के पास कैश, इसलिए क्योंकि यहाँ कैश दिया हुआ है। अब वो किस किस रूप में आया, निधि कैपिटल थ्री लाख के रूप में और गुडविल का जो शेयर है वो एक लाख के रूप में। अब इस गुडविल को पहले हमें सेक्रीफाइसिंग पार्टनर में सेक्रीफाइसिंग रेशियो में डिवाइड करना है। इस क्वेश्चन में अगर आप देखें तो न्यू रेशियो लिखने के बाद कहीं पर भी रेशियो से रिलेटेड कुछ नहीं लिखा हुआ। दैट्स मीन्स क्या हुआ कि जो ये रेशियो है ये हमें ये इशारा कर रही है कि जो ये रिमेनिंग का केस है और रिमेनिंग के केस में सेक्रीफाइसिंग रेशियो ओल्ड रेशियो हो जाए। इस क्वेश्चन में भी ओल्ड रेशियो हो गई, हमने ओल्ड रेशियो में प्रीमियम फॉर गुडविल सुनैना और आलोक में थ्री टू टू की रेशियो में डिवाइड कर दिया इस तरीके से, तो ये एंट्री हमारी पूरी हुई। अब क्वेश्चन में अगर तो आप यहाँ पढ़ो तो इसमें लिखा है कि हाफ ऑफ विच, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, मैंने इस क्वेश्चन को लेने का भी मेरा यही कारण है कि half of which is withdrawn by the old partner, तो ये नहीं था पहले के क्वेश्चन में। तो विड्रोवल भी है तो विड्रोवल करते हैं, कैश के थ्रू ही विड्रोवल होगा। संजना का हाफ अमाउंट साठ का हाफ, ऐसे ही आलोक का भी हाफ अमाउंट चालीस का बीस, और कैश के थ्रू वो विड्रॉ हो गया एक लाख का हाफ। अब हम इन दो एडजस्टमेंट को पढ़ेंगे, जो ये दो एडजस्टमेंट है। तो पहली एडजस्टमेंट हमें ये कहती है कि स्टॉक जो है वो इंक्रीज कर दिया गया है बीस परसेंट से, तो आप बीस परसेंट से स्टॉक को इंक्रीज कर दो। स्टॉक कितने का है, डेढ़ लाख का। डेढ़ लाख का बीस परसेंट कितना बैठता है, थर्टी थाउजेंड। तो आप थर्टी थाउजेंड से स्टॉक को बढ़ाओगे, इंक्रीज करने का मतलब है आपको डेबिट करना पड़ेगा उसको, और रीवैल्यूएशन अकाउंट के थ्रू वो बढ़ेगा, तो रीवैल्यूएशन अकाउंट को आपको क्या करना पड़ेगा, क्रेडिट करना पड़ेगा। तो इस तरीके से इस पेज पर जो journal entries आ सकती थी वो मैंने आपके सामने रख दी। अब नेक्स्ट स्लाइड में मैं फर्नीचर और इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड एंट्री आपको रखूंगा, साथ ही साथ वर्कमैन कंपनसेशन कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा उसकी भी एंट्री हम करेंगे।
तो शुरुआत करते हैं। अब हमारे पास फर्नीचर है और इन्वेस्टमेंट है, तो यहाँ पर पहले मैं इन्वेस्टमेंट की एंट्री करा रहा हूँ, फर्नीचर की बाद में कराऊँ। तो फर्नीचर जो है उसकी वैल्यू थ्री लाख कर दी, इन्वेस्टमेंट जो है उसकी वैल्यू थ्री लाख है, ठीक है। और अब अगर आप अंदर जाकर देखो तो टू लाख सिक्सटी था, तो आपको दिख रहा है कि इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है कितने से, चालीस से। दोनों का डिफरेंस कितने का है, फोर्टी। बट साथ ही साथ ये लिखा कि आलोक ने उस इन्वेस्टमेंट को ले लिया, टुक ओवर कर लिया, खरीद लिया एक तरीके से। तो ये काम नॉर्मली रियलाइजेशन में जब मतलब कि आप डिसोल्यूशन करते हो जब आता है, पर ये एडमिशन में दिया हुआ है, तो अब आपको ये इन्वेस्टमेंट को बेचना पड़ेगा। तो बेचते समय आपको पैसे कौन देगा, आलोक। तो इसलिए आप इस एंट्री के अंदर आलोक को डेबिट कर दोगे, आलोक के कैपिटल अकाउंट को कितने से, इतने से, थ्री लाख से। इन्वेस्टमेंट डेबिट बैलेंस के साथ ही उसको खत्म कर दो क्रेडिट कर कर टू लाख सिक्सटी। बाकी जो बचा वो मेरा प्रॉफिट है, वो मैं कहाँ डालूंगा, रीवैल्यूएशन अकाउंट। तो इन्वेस्टमेंट का काम पूरा हुआ। अब मेरे पास किसका काम बचा है, फर्नीचर का। फर्नीचर को बोला गया है कि इन्वेस्ट फर्नीचर को रिड्यूस कर दो नाइन्टी परसेंट तक। अभी ये हंड्रेड परसेंट है, यहाँ आपको नाइन्टी पर लाना है तो दस परसेंट रिड्यूस करना है ना, तो थ्री लाख का आप दस परसेंट निकाल दो। तो थ्री लाख का दस परसेंट कितना होता है, थर्टी। तो रिवैल्यूएशन अकाउंट को डेबिट करो क्योंकि आपको कम करना है एसेट को, और फर्नीचर को क्या करो, क्रेडिट। तो इस तरीके से आपने जो journal entries थी एडजस्टमेंट से रिलेटेड वो सारी पूरी कर ली। अब आपके पास ये वर्कमैन कंपनसेशन फंड बचता है और रीवैल्यूएशन से प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ वो बचता है। तो एक रफली रीवैल्यूएशन बनाते हैं, फिर फेयर भी बनाएंगे। अभी मैं आपको दिखाऊं कि अगर सिर्फ journal entry आई तो आप कैसे बनाएंगे। तो देखिए दो जगह तो यहाँ यूज़ हुआ है, रीवैल्यूएशन यहाँ डेबिट में है, मैंने यहाँ लिख दिया, रीवैल्यूएशन यहाँ क्रेडिट में है, मैंने यहाँ लिख दिया। तो ये इन्वेस्टमेंट और फर्नीचर के लिए तो यहाँ से आ गया। क्या बचा, स्टॉक। स्टॉक बढ़ रहा था आपको पता है, तो रिवैल्यूएशन किस तरफ होगा, ऑब्वियसली है क्रेडिट में होगा। तीस हज़ार यहाँ आ जाएंगे, इस बेस पर आप प्रॉफिट निकाल सकते हो या लॉस अगर इस होता, पर हमारे केस में फोर्टी थाउजेंड का प्रॉफिट हो रहा है तो हम उसको इस तरफ दिखा रहे हैं। तो ये प्रॉफिट निकालने का तरीका, ठीक है। तो रिवैल्यूएशन बिना बनाए भी आप प्रॉफिट निकालकर अपनी journal entry पास कर सकते हो। अब प्रॉफिट हो रहा है तो आपको रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट करना पड़ेगा और दोनों पार्टनर ओल्ड रेशो में, इस ये एंट्री हमारी ओल्ड रेशो में होगी। ओल्ड रेशो में आप थ्री टू की रेशो में इसको डिवाइड कर दोगे जो फोर्टी थाउजेंड का पर प्रॉफिट। अब ऐसे ही वर्कमैन कंपनसेशन को डिवाइड करना है, वर्कमैन कंपनसेशन अकाउंट को क्लोज करो, क्लोज करने के लिए उसको डेबिट करना पड़ेगा। अब ये यहाँ पर जनरल रिजर्व लिखा है तो ये जनरल रिजर्व नहीं है, बस आपको ये एक करेक्शन इसमें कर लीजिए कि ये करेक्शन, ये जनरल रिजर्व नहीं है, क्या है, वर्कमैन कंपनसेशन फंड। तो आप क्या करोगे, यहाँ पर वर्कमैन कंपनसेशन फंड को डेबिट कर देंगे क्लोज करने के लिए, और दोनों पार्टनर सुनैना और आलोक उनको क्रेडिट कर देंगे। ये एंट्री भी जो हमारी होगी ये ओल्ड रेशियो में होगी। तो इस तरीके से हमने जो journal entry का पार्ट था, अगर हमारे क्वेश्चन में हमसे journal entry पूछी जाती है तो वो journal entry हमारी पूरी हो गई, क्वेश्चन हमारा यहीं समाप्त हो गया, इसके बाद हमें कुछ नहीं करना होता। ठीक है, तो टोटल सेवन एंट्रीज हमारी बैठी हैं। तो सेवन एंट्रीज में मेरे हिसाब से 8 मार्क्स का भी आ सकता है और 6 का भी आ सकता है, 6 का तो है ही कंफर्म। अब हम इसको अगर, अ, अकाउंट फॉर्म में कहें और कोई हम वो हमें ये कहें कि रिवैल्यूएशन अकाउंट और बनाओ और पार्टनर कैपिटल अकाउंट बनाओ, तो वो कैसे बनेगा वो सीखते हैं। ठीक है, ये 6 का ही आएगा, ये पक्की बात है। अगर पार्टनर कैपिटल अकाउंट और, अ, रिवैल्यूएशन आए तो वो 6 का ही आएगा। तो देखिए सबसे पहले हम रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना सीखते हैं। रिवैल्यूएशन के अंदर ये दो एंट्री हैं, बी और सी। स्टॉक बढ़ा है, ऑब्वियसली जब स्टॉक बढ़ता है तो हमने देखा था रिवैल्यूएशन अकाउंट क्रेडिट हो रहा था, तो हम कहाँ लिखेंगे उसको, क्रेडिट में। कितने से बढ़ा, 30 से, अभी हम देख चुके हैं। फर्नीचर घट रहा है, घटने का मतलब है कि वो कहाँ जाएगा, डेबिट में। तो फर्नीचर आप क्या कर दीजिए, डेबिट कर दीजिए। ये भी कितना अमाउंट है, 30, देखा था ना अभी। इन्वेस्टमेंट आपको पता है 3 लाख में बिकी है, आलोक ने खरीदा है, 2,60,000 की थी, तो कंपनी को जो, फर्म को जो प्रॉफिट हो रहा है वो कितने का हो रहा था, 40 का, तो वो 40,000 यहाँ पर आ जाएंगे। ये प्रॉफिट वाली साइड होती है, लॉस वाली साइड होती है। तो ये 70,000 हुआ। जो 40,000 का प्रॉफिट है वो आप किस में बांट दोगे, ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशियो। तो आप क्या लिखोगे यहाँ पर, प्रॉफिट ट्रांसफर्ड टू सुनैना और आलोक। एक मिनट रुक जाइए, इनके कैपिटल अकाउंट में किस रेशियो में, 3:2 की रेशियो। कितना कितना आएगा, 24,000 और 16,000। इस तरीके से रिवैल्यूएशन अकाउंट पूरा हुआ आपका। ये मैक्सिमम 3 मार्क्स के आसपास का कहीं आएगा, हो सकता है 2 का भी हो। अब हमें पार्टनर कैपिटल अकाउंट बनाना है, ये मार्क्स हैं।
अब हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाते हैं। Partner कैपिटल अकाउंट बनाने के लिए पहले मैं पार्टनर के नाम चेंज कर दूं, यहाँ पर नाम गलत आ रहे हैं। ये जो मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी उसके नाम है, कॉपी पेस्टिंग की थी तो उसमें रह गया था ये, तो इसको चेंज कर देते हैं अभी। यहाँ पर अब मैं नाम लिख दूंगा इस क्वेश्चन के, ट्रांसफर कीजिए आप। यहाँ पर लिखिए बैलेंस बीडी, 5 लाख सुनैना का बैलेंस है, 4 लाख आलोक का बैलेंस है। अब जो निधि कैपिटल लाई सबसे पहले ये लिखिए। यहाँ पर आपने देखा था पहली दो एंट्री में हमने लिखा था बाय कैश अकाउंट और cash account debit to Nidhi capital account, तो वो 3 लाख हम यहाँ लिख रहे हैं अभी। 1 लाख का जो प्रीमियम है, जो 4 लाख पर निधि का शेयर कितना निकला था, एक निकला था ना, वो 1 लाख का प्रीमियम आपने डिस्ट्रीब्यूट किया था पार्टनर्स में, सुनैना और आलोक में, उसको लिखिए यहाँ पर। कितना कितना आया था, 3-2 की रेशियो में डिवाइड हुआ था 1 लाख रुपया, 1 लाख रुपए, तो 60-40। वर्कमैन कंपनसेशन फंड डिस्ट्रीब्यूट करना है आपको, वो कीजिए। कितना आएगा, 60 का देखा था ना आपने journal entry में कितना आया था, 36 और 24। अब आपका क्या आएगा यहाँ पर, जो ये आपने रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट निकाला है, तो रिवैल्यूएशन अकाउंट लिखोगे आप, पूरा लिखना पेपर में, और 24 और 16 यहाँ पर लिख दीजिए। तो ये एंट्री थी जो पार्टनर कैपिटल अकाउंट से संबंधित थी, इसके अलावा कोई भी एंट्री हमारे पार्टनर कैपिटल अकाउंट से संबंधित नहीं है। तो हम पार्टनर कैपिटल अकाउंट को अब क्या करेंगे, क्लोज कर देंगे। एक ट्रांजैक्शन रह गई जो हाफ विड्रॉ किया था पार्टनर ने, वो रह गया है, उसको और लिख दीजिए एक बार।
कैश अकाउंट से विड्रॉ किया था ना उन्होंने प्रीमियम को, तीस हज़ार इसने विड्रॉ किया था और बीस हज़ार आलोक ने विड्रॉ किया था। अब हम क्वेश्चन को क्लोज कर सकते हैं। बैलेंसिंग कीजिए, चार अस्सी इसका टोटल आता है, छः लाख बीस हज़ार इसका टोटल आता है। ये टोटल यहाँ पर ट्रांसफ़र होते हैं, एक जीरो यहाँ पर ज़्यादा बन गई है। और अब आप यहाँ पर बैलेंस निकाल लेंगे, बैलेंस कैरिड डाउन होंगे तो यहाँ पर बैलेंस आता है फाइव लाख नाइन्टी थाउजेंड का, यहाँ बैलेंस आता है फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड का और निधि के अकाउंट में थ्री लाख की कैपिटल आ जाती है। तो इस तरीके से हमारा पार्टनर कैपिटल अकाउंट और रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाना आएगा। तो ये 6 मार्क्स का आएगा, 3 मार्क्स का रीवैल्यूएशन और 3 मार्क्स का ही पार्टनर कैपिटल। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन भी हमारा बोर्ड का समाप्त होता है। नए क्वेश्चन में फिर आपके सामने आएंगे।
तो आज का क्वेश्चन हमारा समाप्त होता है। इस वीडियो में हमने इस क्वेश्चन को अच्छे ढंग से करना और समझना सीखा। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ नए क्वेश्चन के साथ फिर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक अगर वीडियो को लाइक, अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मैक्सिमम स्टूडेंट्स के अंदर, और कमेंट करना मत भूलिएगा। कमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो मैं आपसे यही एक मेरी रिक्वेस्ट है कि आप जैसे भी कमेंट पॉजिटिव, जो भी आप मुझे सजेशन दे सकते हैं मेरे वीडियो से रिलेटेड, या आप क्या चाहते हैं कि एक क्वेश्चन, पर्टिकुलर क्वेश्चन आपको किस तरीके से समझाया जाए, आप ये भी बता सकते हैं, सो that मैं उसको अपने वीडियो में ला सकूं और आप तक उस तरीके से पहुंचा सकूं जैसा आप समझ पाएं, जैसे आप अपने आप को उससे कनेक्ट कर पाएं। Thank you.